अब जैसा कि हम जानते हैं कि Samsung अपने next major flagship smartphone Galaxy Note 10 7th August को launch करने वाली है और पिछले कुछ दिनों से हमें इसके काफी leaks भी देखने को मिल रही है और अब हमें finally इसका first hands-on video भी देखने को मिल चुका है through a leaked video तो recently Note 10 Plus spot किया गया था Korea की subway में in a live video and as expected ये smartphone काफी जबरदस लग रहा है देखने में अगर आप वीडियो को ध्यान से देखे तो इसके bezels काफी minimal है और according to leaked spec sheet इसकी screen to body ratio हो गया around 92% इसके अलावा सेंटर में आपको एक 5-hole camera भी देखने को मिल जाएगा जो इस पर एक single camera setup होने वाला है as compared to Galaxy Note 10 Plus और ये काफी symmetrical भी है इस device की दोनों साइड पर आप ए देख चुके हैं अभी कुछ दिनों पहले ही हमें एक hands-on image देखने को मिली थी Note 10 Plus की in South Korean public transport and already हम इसके काफी renders भी देख चुके हैं तो renders and leaks के according ये बात तो confirm है कि ये smartphone काफी कमाल का होने वाला है in terms of design बाकि अगर बात करें इसके specifications की तो आज ही Samsung नी ये confirm कर दिया है कि August 7 को launch event में company एक नया chipset भी launch करेगी जो होगा Exynos 9825 जो Exynos 9820 का upgraded version होने वाला है जिससे ये बात तो confirm है कि Note 10 series Galaxy S10 series से जाधा powerful होने वाली है इस chipset के बारे पर जैसा कि अब तक हमने सुना है कि Exynos 9825 में हमें slightly performance bump देखने को मिलेगा और ये काफी power efficient भी होगा और कुछ sources के according ये Snapdragon 855 स सकता है क्योंकि 7 nanometer पर based है बाकि अब देखने वाली बात ये होगी कि Samsung Note 10 Plus series के साथ क्या-क्या नए features introduce करेगी तो येर क्या आप लोग excited हो Galaxy Note 10 series को लेकर मुझे comment section में जुरूर बताना ऐसे और वीडियो देखने के लिए channel को कर लो subscribe और वो bell icon भी दबा देना ताकि आप feature के को कोई भी वीडियो को ना मिस कर पाएं तो हैर मेरा नाम है समीर और मैं मिलता हूँ आप लोगों को अपने अगले वीडियो में